No contact rule आप में से बहुत सारे लोग जानते हैं, बहुत सारे लोगों ने फॉलो भी किया होगा, अप्लाई भी किया होगा अपने रिलेशनशिप पर। बट क्या आप सभी को मनचाहा रिजल्ट मिलता है? नहीं मिलता। इनफैक्ट ज्यादातर लोगों को नहीं मिल पाता। क्यों? क्योंकि आपको वो रूल अप्लाई करने का सही तरीका पता ही नहीं है। आज की वीडियो में मैं आपको एक छोटी सी चीज बताने वाली हूँ जो आपको ध्यान रखनी है इस रूल को अप्लाई करने से पहले, ताकि इसका बेस्ट रिजल्ट आपको मिल सके। कौन सी है वो चीज, कौन सी है वो मिस्टेक, आज करेंगे इसी बारे में बात। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए, कॉमन मिस्टेक जो आप अक्सर करते हैं ना, वो ये कि नो कॉन्टैक्ट रूल फॉलो करते हुए आप मैनी टाइम सामने वाले को बता देते हो कि आप ये रूल फॉलो कर रहे हो, अपने बिहेवियर से या अपनी जुबान से। ये नहीं करना है। जब जब आप सामने वाले को बताकर ये रूल फॉलो करते हो, चिल्लाकर ये रूल फॉलो करते हो, तो इसका आधा इम्पैक्ट तो वहीं खत्म हो जाता है। इस रूल को फॉलो करने का सही तरीका यही है कि आप अपने पार्टनर को इस बारे में कुछ बोले ना, कुछ पता ना चलने दें। जब मान लीजिए कि आपका पार्टनर आपसे नाराज है या वो ज्यादा इतरा रहा है, परेशान कर रहा है, तो उससे ये ना बोलो आज के बाद मैं तेरे से बात नहीं करूंगा, जा। Don't do this. आप उससे बात करना छोड़ के इस रूल को अपना लो। थोड़ा सा वक्त गुजरेगा, उसको अपने आप ही आपका कॉल ना करना, आपका दूर जाना खटकने लगेगा। लेकिन जब आपने ये बोल दिया कि आज के बाद बात नहीं करूंगा तो नहीं खटकेगा। मैनी टाइम आप अपने पार्टनर पर चिल्लाते हो, चीखते हो, तू समझती क्या है अपने आप को, तू बनती क्या है, मेरी कोई वैल्यू नहीं है, तेरी भी कोई वैल्यू नहीं है, जा तू जहां जाना चली जा, मैं तुझे मुड़ के भी नहीं देखूंगा। और फिर आप नो कॉन्टैक्ट रूल अपना लेते हो। It's useless, क्योंकि आपको जो बोलना था आप बोल चुके हो। बताकर कोई चीज नहीं करनी चाहिए, बताकर ये रूल फॉलो नहीं होता। एंड अगर बता के आप इस रूल को फॉलो करते हो तो इसका रिजल्ट आपको एक्यूरेट नहीं मिलता। पहली मिस्टेक तो आप ये करते हो। दूसरा क्या होता है, किसी चीज को ना इतना नहीं खींचना चाहिए कि वो टूट जाए। एक रबड़ है जो स्ट्रेचेबल है, आप उसको भी एक लिमिट से ज्यादा स्ट्रेच करोगे तो ब्रेक हो जाएगी। वही अप्लाई होता है इस रूल पर भी। वो होती है आपकी सेकंड मिस्टेक। आप इस रूल को इतना ज्यादा इसमें खो जाते हो, इतना लॉन्ग टर्म के लिए अप्लाई कर लेते हो कि जो रूल आप फॉलो कर रहे हो रिश्ता बचाने के लिए, वही रूल आपका रिश्ता तोड़ देता है।
क्यों? क्योंकि इस रूल का जैसे ही रिजल्ट मिलता है ना, आपको चाहिए कि इसको वहीं ब्रेक कर दो। फॉर एग्जाम्पल मैं समझाती हूँ कि मान लीजिए आप No Contact Rule अपना रहे हो क्योंकि आप अपने पार्टनर को सबक सिखाना चाहते हो, अपनी वैल्यू का एहसास करवाना चाहते हो, ठीक है। आपने ये रूल अप्लाई किया एंड आफ्टर 10 डेज 15 डेज आप ये फील करते हो कि हाँ आपका पार्टनर अब सुधर गया है, पीछे पीछे आ रहा है, मना रहा है, बात कर रहा है, रिश्ता ठीक हो रहा है, तो भी आप रुकते नहीं हो। आपको लगता है अरे वाह ये तो लाइन पर आ गई, ऐसा करता हूँ और मैं थोड़े नखरे दिखाता हूँ, अभी और बात नहीं करता हूँ, पता चलेगा। अब आप क्या कर रहे हो, उसको जबरदस्ती खींच रहे हो। एक इंसान जो आपके लिए तरस रहा है आप उसे और ज्यादा तरसा रहे हो। इससे क्या होता है, जो 15 दिनों बाद आपके पीछे पीछे घूम रहा है ना, एक महीने बाद आपको छोड़ के भाग जाता है। फिर आप कहते हो कि इस रूल ने काम नहीं किया। वो इसीलिए काम नहीं किया। जब डॉक्टर की दवाई असर दिखा देती है तो उस मेडिसिन को बंद करना होता है। इसके बाद भी एक समझदारी नहीं है कि आप मेडिसिन को खाते रहो, नहीं, अगर ऐसा करोगे तो आपके ऊपर, आपकी बॉडी पर एडवर्स रिजल्ट दिखाई देंगे, आपकी बॉडी को हार्म होगा। वही अप्लाई होता है इस रूल पर। आप हद से ज्यादा जरूरत के बिना जब अप्लाई करते हो तो इसकी वजह से आपके रिश्ते खराब होते हैं। तो ये कॉमन मिस्टेक है जिसके बारे में आपको समझना है, सोचना है एंड सुधारना है। अगर ये दो गलतियां आपने की तो इस रूल का कोई फायदा नहीं होने वाला। होप ये गलतियां अब नहीं करोगे एंड इस वीडियो से ये सीख आप ले लोगे। बस इसी उम्मीद के साथ मैं विदा लेती हूँ। अपना ख्याल रखिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.